नमस्कार दोस्तों, Apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप मुंबई से शिरडी जाना चाहते हैं और सेम डे यात्रा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। आपको बता दें कि मुंबई शिरडी रूट पर चल रही वंदे भारत एक्सप्रेस यात्रियों को ज़बरदस्त पसंद आ रही है। नासिक से होकर जाने वाली इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन के साई शिरडी नगर, त्र्यंबकेश्वर और शनि शिंगणापुर जाने वाले श्रद्धालुओं को खूब फायदा हो रहा है। ऐसे में अगर आपको भी इन तीर्थ स्थलों की यात्रा करनी है तो आप भी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन से सफ़र का आनंद ले सकते हैं। आपको बता दें कि इस ट्रेन की सुविधा इतनी गजब की है कि हर कोई इसे पसंद कर रहा है। मुंबई शिरडी वंदे भारत एक्सप्रेस यात्रियों को इतनी पसंद आ रही है कि भर भर के बुकिंग चल रही है। शुरुआती एक महीने में यह ट्रेन खूब कमाई कर चुकी है। आपको बता दें कि सप्ताह में छः दिन यह सेवा चलती है और यह ट्रेन अभी तो सौ से कम स्पीड की चल रही है, लेकिन आए आने वाले दिनों में यह स्पीड बढ़ाई जाएगी। मुंबई साईनगर शिरडी वंदे भारत एक्सप्रेस छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से सुबह छः बज के पंद्रह मिनट पर रवाना होती है और दोपहर बारह बजकर दस मिनट पर साईनगर शिरडी पहुंचती है। और इसी तरह से ये साईनगर शिरडी से पाँच बज के पच्चीस मिनट शाम को चलती है और रात को करीबन ग्यारह बज के अट्ठारह मिनट पर मुंबई पहुंच जाती है। ऐसे में आप आसानी से इस ट्रेन से शिरडी के दर्शन कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसका किराया क्या है। तो अगर आप छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से साईनगर शिरडी तक का किराया की बात करें तो यह नौ सौ पिचहत्तर रुपये है और सी एस एम टी से दादर के तीन सौ पैंसठ रुपये, वहीं सी एस एम टी से ठाणे तक के तीन सौ पैंसठ रुपये और सी एस एम टी से नासिक रोड तक के सात सौ बीस रुपये लगते हैं। एग्जीक्यूटिव चेयर कार में ये किराया थोड़ा सा बढ़ जाता है। सी एस एम टी से साईनगर शिरडी तक एक हज़ार आठ सौ चालीस रुपये और वहीं अगर दूसरी जगहों की बात करें तो वहाँ भी किराया थोड़ा सा बढ़ा हुआ मिलेगा। और ऐसे ही साईनगर शिरडी मुंबई वंदे भारत एक्सप्रेस में अगर आप एसी चेयर कार में जाना चाहते हैं तो उसमें साईनगर शिरडी से सी एस टी तक का किराया, सी एस एम टी तक का किराया एक हज़ार एक सौ तीस रुपये है। आपको बता दें कि इस ट्रेन से आप आसानी में एक ही दिन में मुंबई से शिरडी का सफ़र कर सकते हैं। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।